चात्रो अभी आपको पता है कि मानव शरीर में विबिन अंग संस्थान जैसे कि पाचन संस्थान उत्सरजन संस्थान अभिसरण संस्थान आदी हैं आज हम श्वसन संस्थान के बारे में अधिक जान करे लेंगे ये करने से पहले मुझे कुछ प्रश्न पूछने हैं सोचो और उत्तर दो क्या सब मानव श्वसन करते हैं हाँ हम सभी मानव श्वसन करते हैं हम कब सांस लेते हैं मतलब दिन में या रात में हम लगातार दिनराज श्वसन करते हैं मतलब श्वसन एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो अनैच्छिक होती है ये हमारे इच्छा के अनुसार नहीं होती है हम नीन में भी सांस लेते हैं और अब अन्तिम प्रश्ण क्या तुम कलप ना कर सकते हो यदि एक व्यक्ति सांस लेना बन करे या श्वसन ना करने पाए तो ऐसी परिस्थिति में व्यक्ति मर भी सकता है यदि वो लंबे समय तक सांस ही ना ले पाए तुम्हें समझना चाहिए कि ये हमारे शरीर के लिए कितनी महत्वपूर्ण प्रक्रिया है सांस लेते समय हम ऑक्सिजन से भरपूर हवा शरीर में लेते हैं इसे निश्वास कहते हैं ये ऑक्सिजन शरीर की विवित कोशिकाओं तक पहुंचाया जाता है और इसका उप्योग हमने खाये हुए अन्न को ऑक्सेडाइज करने के लिए होता है इसके फलस्वरूप अन उर्जा एडिनोसीन ट्राइफोसफेट एटीपी के रूप में बंदिस्त होती है हमारा शरीर इन एटीपी अनुओं का उप्योग विवित कार्य और गतिविधियों के लिए करता है अब हम मानव के श्वसन संस्था के बारे में जानेंगे श्वसन संस्था में विविध अंगो जैसे की नाग, ग्रसनी, श्वसन अनलिका, फेपढ़े, श्वासपटल होते हैं एक नाग नोज श्वसन प्रक्रिया की और श्वसन संस्थान की शुरुवात नाग से होती है नाग में स्थित बालों के और चिपचिपे पदार्थ की सहयता से हवा चण कर अंदर ली जाती है वैसे ही नाग में मौझूद कुछ खाश कोशिकाओं के कारण हम सूंग सकते हैं दो, ग्रसनी ग्रसनी से आहार नाल तथा श्वसन अनलिका की शुरुवात होती है श्वसन अनलिका आहार नाल के आगे होती है श्वसन अनलिका के ऊपरी भाग में एक धक्कन होता है आहार नाल में भोजन के कंड जाते समय इस धक्कन के कारण श्वसन अनलिका धकती जाती है जिससे श्वसन अनलिका में भोजन के कंड प्रवेश नहीं करते अन्य समय में श्वसन नलिका खुली होती है जिससे हवा ग्रसनी से होकर श्वसन नलिका में जाती है श्वसन नलिका का शुरुवाती हिस्सा स्वरायंत्र के कारण फूला हुआ होता है वक्ष में श्वसन नलिका दो शाखाओं में विभाजित होती है एक शाखा दायें फेपड़ी की ओर और दूसरी बायें फेपड़ी की ओर जाती है क्योंकि बाया फेपड़ा वकष भाग में रिदाये के साथ जगा बांटता है इसके कारण वो आकार में छोटा होता है प्रत्य एक फेपड़े पर द्वितिय आवरण होता है जिसे फुपुसावरण कहते है फेपड़े स्पंज की भांती प्रत्यास्त होते हैं फेपड़े छूटी छूटे कुपियों से बने होते हैं जिनें वायुकोष कहते हैं वायुकोष के चारों ओर केश वाहिनियों का घन प्रदान फेपड़ों में होता है इससे ही रक्त का शुधिकरन होता है पांच श्वासपटल श्वासपटल वक्षभाग के नीचे होता है यह परदा है जो श्वसन के समय ऊपर नीचे होता है तो ये सब श्वसन संस्था के बारे में था, अब हम वास्तवीक रूप से श्वसन की क्रिया को समझेंगे, अथ्वा श्वसन के समय क्या होता है, इसे जानेंगे, ये तंत्र अच्छे प्रकार से सीखने के लिए मैं इसे तीन पद में विभाजित करूँगा, एक श्वसन, दो फेफडे और कोशिकाव में गैस का आदान प्रदा, तीन एटीपी अणुके निर्मान के लिए ऑक्सिजन का उप्योग, एक श्वसन, इस प्रक्रिया में निश्वास और उच्वास आते हैं, निश्वास करते समय हम ऑक्सिजन से भरपूर हवा नाक के अंद जाना ये दोनों क्रियाएं साथ होने से फेपडों पर का दाप कम हो जाता है, जिससे बाहर की हवा नाक द्वारा फेपडों में जाती है, इस से विपरित घटना जब हम उच्वास लेते हैं तब होती है, ये हवा कारबन डाय ऑक्सिजन से भरपूर होती है, जो हमारे नाक से होकर बाहर जाती है, उच्वास की समय, श्वास पटल बहिरवक्र आकार का बनता है, पसलिया अपने स्थान पर आती है, इस से वक्षभाग की घंता कम हो जाती है और अंदर हवा का दाप बढ़ता है, इसकी कारण हवा शरीर के बाहर जाती है, गैसिस के आदान प्रदान प्रदान का दूसरा पद दो भागों में विभाजित किया सकता है इसे वाईयश्वसन और अंतश्वसन रक्त में होने वाले गैसों के आदान प्रदान कोamtश्वसन कहते हैं रक्त से कोषीकाओं में जाती है तथा कोशीकाओं से कार्बंडा उक्साइड रक्त्म समय घैसों का निरंधतर आधान्प्रदान होता रहता है कि लाल कोशिकाव में हेमोगलोबिन नामक लोहयुक्त प्रतिन होता है वायू कोश्वो में आने वाली हवा ऑक्षिजन वेमोगलोबिन द्वारा अविश्योशित की जाती उसी समय कारबन नाय ओक्साइड और जलवाश्प रक्त के वायु कोश्व में जाते हैं और वहां मौजुद हवा में घुल जाते हैं श्वसन के आखरी पड़ाव में ऑक्सिजन का उप्योग अनगा जारन करने के लिए याने ऑक्सी करन करने के लिए होता है और इसी वज़ा से अन उर्जा एटीपी अनों के रूप में बंदिस्त होती है इसी प्रक्रिया को कोशिकी ये श्वसन कहते हैं सारांच मानवी श्वसन संस्था में नाक, ग्रसनी, श्वसन नलिका, फेपडे और श्वासपटल आधी अंग होते हैं श्वसन की प्रक्रिया चरण बद्ध पद्धती से होती है पहले चरण में ऑक्सिजन को फेपडों में लिया जाता है तब कारबन डायोकसाइड नाक से बाहर जाती है इसे निश्वास और उच्वास कहते हैं दूसरे चरण में बाहिय और अंतश्वसन होता है बाहिय श्वसन में फेपडों में मौजूद रक्त में ऑक्सिजन भर लिया जाता है और कार्बन डाय ऑक्साइड बाहर निकाला जाता है और अंतश्वसन के समय कोशिकाओं को रक्त से ऑक्सिजन मिलती है अंत में कोशिकी य इंड़केश्वसरंग क्या है